दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग first generation English poet William Wordsworth की लाइफ और उनके सारे वर्क्स को एक चार्ट बनाकर समझेंगे। यानी ये वीडियो आपके लिए एक ब्लूप्रिंट की तरह होगी ताकि आपको सब कुछ समझ में आ जाए कि कैसे कैसे इन्होंने लाइफ में प्रोग्रेस किया और कैसे इनके वर्क्स में एक गिरावट आई। बहुत ही कमाल की वीडियो होने वाली है, हम लोग एक पूरा चार्ट बनाएंगे इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। तो William Wordsworth का नाम रोमांटिक एज में बहुत बड़ा नाम है। इनका टाइम स्पेन था 1770 से 1850 तक, यानी लगभग 80 साल की लंबी और हेल्दी लाइफ जीकर गए थे। कोकरमाउथ में इनका जन्म हुआ था, इनका घर कोकरमाउथ में था, जिसको हम लेक डिस्ट्रिक्ट भी बोलते हैं। वर्ड्सवर्थ ने अपनी पोएम्स को पब्लिश करवाना शुरू किया था 23 की एज से, यानी 1793 में इन्होंने फर्स्ट टाइम अपनी पोएम्स को पब्लिश करवाया और उस कलेक्शन का नाम था, दो कलेक्शंस थे, एन इवनिंग वॉक और डिस्क्रिप्टिव स्केचेस। बट 1795 में इनके कलेक्शंस के लिए इनको पैसे भी मिलते हैं, 900 पाउंड्स। पैसा मिलते ही मोटिवेशन भी मिल गया, काम करना है तो राइटर का ही करना है, बनूंगा तो राइटर बनूंगा, कुछ और नहीं। रेजली कैल्वर्ट ने इनके कलेक्शंस के लिए इनको पैसे दिए थे और उन्हीं को ट्रिब्यूट करने के लिए वर्ड्सवर्थ ने एक सोनेट भी लिखी है, to the memory of Risley Calvert. अब मैंने आपको बताया जिस साल इनको पैसे मिले तो मोटिवेशन भी मिल गया। 1795 में इनकी मुलाकात होती है एस टी कॉलरिज से, सॉमरसेट नाम की जगह पर, जिस वक्त इनके साथ इनकी सिस्टर भी थी डोरोथी। दो साल तक वर्ड्सवर्थ अपनी बहन डोरोथी के साथ में वहाँ पर घूमे फिरे, पूरा एक्सपीरियंस लिया। फिर 1797 में ये दोनों कॉलरिज के पास कहीं आसपास रहने चले गए। वहाँ पर इन तीनों ने मिलकर तैयार किया लिरिकल बैलेड्स को। अब उसी दौरान जब लिरिकल बैलेड्स की मैन्युस्क्रिप्ट तैयार हो चुकी थी, उस वक्त वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज की मुलाकात होती है विलियम हैजलेट से। हैजलेट जो पहले से कॉलरिज के इन्फ्लुएंस में थे, वो जब इनसे मिले तो देखा इस कलेक्शन की मैन्युस्क्रिप्ट को। ये मैन्युस्क्रिप्ट अब पब्लिश होने वाली थी 1798 में और एक बड़ा चेंज लाने वाली थी। लेकिन इसको पब्लिश करवाने से पहले दोनों ने म्यूचुअली एक फैसला किया था कि हम दोनों में से कोई भी इस कलेक्शन पर अपना नाम नहीं डालेगा। इसलिए 1798 वाले एडिशन में ना तो प्रीफेस डाला गया और ना ही कोई नाम डाला गया। देखो दोस्तों, इस कलेक्शन में 23 पोएम्स डाली गई थी, जिसमें से चार पोएम्स तो एस टी कॉलरिज ने डाली थी और 19 पोएम्स वर्ड्सवर्थ ने डाली थी। तो ये कलेक्शन शुरू हुआ कॉलरिज की poem Rime of the Ancient Mariner से, जो मास्टरपीस था कॉलरिज का और इस कलेक्शन का, और एंड होता है वर्ड्सवर्थ की टिंटर्न एबे से। Rime of the Ancient Mariner एक अकेली ऐसी पोएम थी जिसका वज़न इतना ज़्यादा था कि कॉलरिज इस कलेक्शन का स्टार बन गया। हालांकि वर्ड्सवर्थ की टिंटर्न एबे भी इस कलेक्शन में शामिल थी, बहुत फेमस पोएम थी। वी आर सेवन और द इडियट बॉय, ये सब भी इस कलेक्शन में शामिल थी, लेकिन फिर भी Rime of the Ancient Mariner ने इस कलेक्शन को एक तरीके से हिट करवा दिया।
अब जैसे ही ये कलेक्शन हिट हो गया तो 1800 में, यानी कि दो साल बाद में, इस कलेक्शन का सेकंड एडिशन तैयार किया वर्ड्सवर्थ ने। उन्होंने उसमें अपनी पुरानी पोएम्स के कुछ नाम बदल दिए, कुछ दो चार पोएम्स के आगे लाइंस रिटर्न, लाइंस रिटर्न ये सब लगा दिया और अपनी एक पोएम the convict को हटा दिया और इसी एडिशन में उन्होंने लूसी ग्रे नाम की पोएम को भी ऐड किया था। दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे बच्चों को गलतफहमी हो जाती है लूसी पोएम्स और लूसी ग्रे में। काफ़ी सारे बच्चे ऐसा समझते हैं कि ये लूसी ग्रे जो पोएम है ये इनकी लूसी पोएम्स का पार्ट है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। लूसी पोएम्स जो है पांच पोएम्स का एक कलेक्शन है। पहले उसके बारे में बता देता हूँ। लूसी पोएम्स इनकी पांच पोएम्स की एक सीरीज़ है जिनको वर्ड्सवर्थ ने 1798 से 1801 के तीन सालों के बीच में लिखा था अपनी बहन के साथ में, जब वो जर्मनी में थे। पांच में से चार पोएम्स तो लिरिकल बैलेड्स की शुरुआती कलेक्शंस में पब्लिश हुई थी और बाद वाले कलेक्शन में एक पोएम पब्लिश हुई थी। पांचों के मैं नाम बताता हूँ आपको। पहली थी strange fits of passion have I known और दूसरी थी she dwelt among untrodden ways, third थी I travelled among unknown man, ये थर्ड वाली जो थी ये बाद वाले एडिशन में पब्लिश हुई थी। फोर्थ थी three years she grew in sun and shower और फिफ्थ थी the slumber that my spirit seal. आज हम इन पांचों पोएम्स को पढ़ते हुए एक ग्रुप में रखते हैं, एक सीरीज़ में जमाते हैं, लेकिन दोस्तों वर्ड्सवर्थ ने कभी नहीं सोचा था कि इन पोएम्स को आने वाले टाइम पर एक सीक्वेंस में जमाकर लूसी पोएम्स के नाम से पढ़ा जाएगा। उन्होंने अपने लिरिकल बैलेड्स के प्रीफेस में खुद लिखा था कि मेरी ये पोएम्स जो थी एक्सपेरिमेंटल थी, मैंने इन पोएम्स में ब्यूटी, लव, लॉन्गिंगनेस, डेथ के बारे में जो एक्सपेरिमेंट्स किए थे उनके बारे में ये पोएम्स थी। इंटरेस्टिंगली हमको ये नहीं पता कि ये लूसी जो कैरेक्टर है ये सच में कोई कैरेक्टर था वर्ड्सवर्थ की लाइफ में या फिर उनकी इमेजिनेशन से बनाया हुआ एक कैरेक्टर था, क्योंकि उन्होंने खुद कभी भी किसी की किसी को भी ये आइडेंटिटी रिवील नहीं की लूसी की, ना ही किसी पोएम में बताया है। आइडेंटिटी तो बहुत दूर की बात है, लूसी की एज तक हमको नहीं पता। आपको लूसी पोएम्स को पढ़ते वक्त एक चीज़ और ध्यान रखनी चाहिए कि थॉमस पॉवेल नाम के एक लिटरेरी क्रिटिक थे, उन्होंने इन पोएम्स को एक ग्रुप में जमाया था। किन्होंने जमाया था? थॉमस पॉवेल ने। वर्ड्सवर्थ ने खुद ने नहीं जमाया था, उन्होंने तो बस लिख दिया एक्सपेरिमेंट करके। अब दोस्तों इसी दौरान William Wordsworth ने अपनी लाइफ में एक ड्रामा भी लिखा था जो एक ट्रेजेडी थी पांच एक्ट्स की, जिसका नाम था द बॉर्डरर्स। जिस दौरान इन्होंने लिरिकल बैलेड्स की मैन्युस्क्रिप्ट तैयार की थी ना, उसी दौरान 1796, 1797 के आसपास, तो इस ट्रेजेडी को उन्होंने सेट किया था किंग हेनरी थर्ड के टाइम पर, इंग्लैंड के राजा जो थे किंग हेनरी थर्ड के टाइम पर। फिर 1797 में, यानी लिरिकल बैलेड्स के पब्लिश होने के एक साल पहले वर्ड्सवर्थ ने सोचा चलो इसको परफॉर्म करवाता हूँ। तो उन्होंने बात की एक थिएटर डायरेक्टर से। उस थिएटर डायरेक्टर का नाम था थॉमस हैरिस, जो कॉन्वेंट गार्डन थिएटर का मालिक था। उसने वर्ड्सवर्थ को साफ मना कर दिया कि मैं इसको परफॉर्म नहीं करवा सकता। उन्होंने साफ साफ कहा कि अच्छी चीज़ है लेकिन ये फेल हो जाएगी। एक तो वर्ड्स की फॉर्म में आपने इसको लिखा है, मतलब पोएट्री की तरह आपने इसको लिखा है और ये स्टेज के लिए नहीं बना हुआ है, तो मुझे लगता है ये फेल हो जाएगा। उन्होंने मना कर दिया कि इसको परफॉर्म नहीं करवा सकता। तो ऐसे में आप देखो, वर्ड्सवर्थ ने एक एक्सपीरियंस्ड आदमी की सलाह मानी और 1842 तक अब इस प्ले को अपने को इसको संभाल के रखा और पब्लिश नहीं करवाया। आप सब्र देखो कि 45 सालों तक वेट किया, अपनी एक्साइटमेंट में आकर इसको पब्लिश तक नहीं करवाया। फिर लिरिकल बैलेड्स के पब्लिश होने के बाद में तो ये स्टार बन ही चुके थे 1798 में। इसी दौरान ये तीनों वर्ड्सवर्थ, डोरोथी और कॉलरिज जर्मनी चले गए थे घूमने के लिए। ये दोनों जने वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज अपने अलग-अलग मकसद के लिए ट्रैवलिंग पर गए थे, एक्सपीरियंस लेने के लिए अपने अलग-अलग तरीके से। और जैसे ही सर्दियाँ आती है तो वर्ड्सवर्थ ने अपनी ऑटोबायोग्राफी प्रेल्यूड पर काम करना शुरू कर दिया। उस दौरान इन्होंने एक्सट्रीम स्ट्रेस फील किया था जर्मनी में रहते हुए, अकेलापन फील किया था, तब इस ऑटोबायोग्राफी को लिखना शुरू किया था। अब काफ़ी सारे लोग इसके बारे में आपको बताएंगे कि ऑटोबायोग्राफी को इन्होंने लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन कैसे किया था, इसके पीछे की स्टोरी क्या थी, उस वक्त ये कहाँ पर रह रहे थे। उस वक्त ये गॉसलर नाम की जगह पर रह रहे थे और उसी दौरान ये लूसी पोएम्स भी इन्होंने कंपोज की थी, जो मैंने आपको बताई थी ना, उसी दौरान इन्होंने कंपोज की थी। ज़्यादा टाइम वहाँ पर रह नहीं पाई ये, 1799 में इंग्लैंड वापस आ गए थे। उस वक्त कॉलरिज इनके साथ में नहीं आए थे, ये अपनी बहन के साथ में वापस आ गए थे। देखो दोस्तों, इनकी ऑटोबायोग्राफी पर काम करना शुरू किया था, ये एक एक्सीडेंट था। इस ऑटोबायोग्राफी को ये एक नाम से बुलाते थे, पोएम टू कॉलरिज कहकर बुलाते थे। इन्होंने नाम तक नहीं सोचा था, एक्सीडेंट ही था ये। अपने लेटर्स में उन्होंने डोरोथी को लिखा था पोएम टू कॉलरिज बोलकर इस ऑटोबायोग्राफी को। बाद में इसको प्रेल्यूड नाम मिला था। दरअसल एक कहानी है प्रेल्यूड को लिखे जाने से पहले की, और कॉलरिज के साथ इसको क्यों जोड़ा जाता है मैं आपको बताता हूँ। देखो, दोनों की दोस्ती में लिरिकल बैलेड सक्सेस हो गया था, तो इनकी नेक्स्ट प्लानिंग थी कि कुछ बड़ा लिखेंगे। तो कॉलरिज ने एक प्रोजेक्ट बनाया the Brook नाम का, जिसमें बहुत सारी पोएम्स होंगी और उन पोएम्स में हम साइंस, फिलोसफी, रिलीजन, इन सब की बातें करेंगे। एक और प्रोजेक्ट तैयार हुआ था दोनों का, लेकिन इन पोएम्स को तैयार करने का सारा बर्डन किस पर आ गया था? वर्ड्सवर्थ पर। इन्होंने उस वक्त एक पोएम लिखने की सोची थी, एक बड़ी poem the Recluse. The Recluse title रखा। कुछ लिखना शुरू ही किया, उसी दौरान साइड बाय साइड इन्होंने ऑटोबायोग्राफी भी लिखना शुरू कर दी, एक एक्सपेरिमेंट की तरह। और इत्तेफाक ये रहा कि रिक्लूस कभी कंप्लीट नहीं हो पाई।
तीन पार्ट्स में इसको डिवाइड करने की सोची थी। फ़र्स्ट पार्ट तो इन्होंने लिख लिया, सेकंड में ये आधे में रुक गए, और प्रेल्यूड जो इनकी ऑटोबायोग्राफी ऑटोबायोग्राफिकल वर्क था वो धीरे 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 लिखकर इन्होंने बड़ा कर लिया। प्रेल्यूड को इन्होंने खुद से पब्लिश क्यों नहीं करवाया? क्योंकि ये मानते थे कि यार एक तो पर्सनल वर्क है और दूसरा रिक्लूस पब्लिश नहीं हो जाएगी तब तक मैं इसको पब्लिश नहीं करवाऊंगा। रिक्लूस कभी पूरी हुई नहीं, कंप्लीट हुई नहीं, और प्रेल्यूड कभी पब्लिश हुई नहीं। फिर 1807 में इन्होंने एक और पोएम्स का कलेक्शन पब्लिश करवाया, पोएम्स इन टू वॉल्यूम्स। इसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। इस कलेक्शन में इनकी सबसे फेमस पोएम्स शामिल थी दोस्तों, जैसे Daffodils, My Heart Leaps Up, Ode, Intimation of Immortality, Solitary Reaper, Westminster Bridge, London, World is Too Much with Us और भी बहुत सारी। और ये देखो, ये उस कलेक्शन का टाइटल पीस था। इसमें उन्होंने लिखा था the author of lyrical ballads. जैसे आजकल फिल्म मेकर्स लिखते हैं ना कि मैंने पहले एक सुपरहिट वर्क लिखा है, इस उम्मीद में कि इस वर्क से उनको फेम मिल जाएगी, मतलब लिरिकल बैलेड्स का राइटर समझकर इनके वर्क्स पर टूट पड़ेंगे लोग। एक तरीके से इन्होंने अपनी फेम को और मजबूत करने के लिए इस वर्क को लिखा था, जो अभी कच्ची कच्ची फेम मिली थी, ताकि वो स्ट्रांग हो जाए। लेकिन दोस्तों, अच्छी चीज़ें ग्रो होने में टाइम लेती है, आप भी समझते हो। स्टार्टिंग स्लो थी, लेकिन ये पोएम सुपर हिट हो गई, ब्लॉकबस्टर ऑफ ऑल टाइम हो गई थी। अब इस कलेक्शन की पब्लिश होने के बाद 1810 में, 1810 में वर्ड्सवर्थ की दोस्ती कॉलरिज के साथ में थोड़ी कम हो गई। अफीम के एडिक्शन को लेकर थोड़ी दूरियां बढ़ गई थी और 1814 में इन्होंने अपनी एक लॉन्ग पोएम पब्लिश की जिसका नाम था द एक्सकर्शन. इस पोएम को इन्होंने द रिक्लूज के सेकंड पार्ट की तरह बनाया था, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि सेकंड पार्ट सेकंड पार्ट इन्होंने कंप्लीट नहीं किया था। क्रिटिक्स ऐसा मानते हैं कि एक टाइम बाद जाकर, मतलब 1810 के बाद जाकर इनके वर्क्स में एक गिरावट देखने को मिलती है, क्योंकि शुरुआत में इन्होंने लॉस, डेथ, सेपरेशन ऐसी चीज़ों को फील किया था जिसकी वजह से जो सब फील करके एक पॉइंट अच्छा लिख पाता है। लेकिन अब वो इनकी लाइफ में वो प्रॉब्लम्स नहीं थी, एक शांत अच्छी ज़िंदगी जी रहे थे। तो 1820 तक ये एक बड़े नामी सक्सेसफुल ऑथर बन चुके थे और आगे चलकर उन्होंने कॉलरिज के साथ में भी रिलेशन जो बिगड़ गए थे कुछ सालों के लिए, उसको भी सुधार लिया था। तो अब कोई अच्छी ग्रेट पोएम जो है निकल कर नहीं आ रही थी, तो इनके वर्क में एक गिरावट देखने को मिलती है। फिर 1815 में ही इन्होंने दो से तीन नैरेटिव पोएम्स को पब्लिश करवाई, कुछ पहले लिखी हुई थी, कुछ बाद में लिखी हुई थी, और एक जो वर्क था इन्होंने हिस्टोरिकल सब्जेक्ट मैटर उठा करके भी लिखा था, नैरेटिव पोएम्स ही थी, क्योंकि प्रोज़ में ये लिखते नहीं थे। इन्होंने खुद ने बोला था कि प्रोज़ में लिखता नहीं हूँ। वर्क का नाम था the fate of the Nautons.
इस पोएम में उन्होंने हिस्टोरिकल सब्जेक्ट मैटर उठाया और ये पोएम इतनी पॉपुलर तो नहीं है दोस्तों, लेकिन क्रिटिक्स ने इस वर्क की बहुत तारीफ़ की। ऐसा कहा जाता है कि वर्ड्सवर्थ ने उस वक्त हिस्टोरिकल हिस्टोरिकल वर्क्स को सर वॉल्टर स्कॉट के हिस्टोरिकल वर्क्स की सक्सेस को देखते हुए लिखा था। फिर इन्होंने 1819 में एक नैरेटिव पोएम और पब्लिश करवाई, पीटर बेल। 1822 में इन्होंने अपने एक्लियास्टिकल सोनेट्स को पब्लिश करवाया। हालांकि अब वर्ड्सवर्थ का जो लिटरेरी करियर था वो पीक पर तो नहीं था, लेकिन लाइमलाइट में ही अभी तक बने हुए थे। तो जॉन केबल, जो ऑक्सफोर्ड मूवमेंट के एक लीडर की तरह थे, उन्होंने वर्ड्सवर्थ को पोएट ऑफ ह्यूमैनिटी कहा था, क्योंकि जॉन केबल के खुद के फेमस वर्क क्रिश्चियन ईयर पर वर्ड्सवर्थ का काफ़ी इन्फ्लुएंस था, इस वजह से शायद 1842 में गवर्नमेंट ने इनको 300 पाउंड पर पर ईयर की पेंशन देना भी शुरू कर दी। फिर 1843 में रॉबर्ट साउदी की डेथ के बाद में इनको पोएट लॉरिएट बनाया गया। पहले तो इनको ये ऑफ़र किया गया, इन्होंने कहा कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, तो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर ने इनको कहा कि मतलब एक तरीके से मनाया, फिर जाकर ये पोएट लॉरिएट बन गए। 1843 से अपनी डेथ तक यानी 1850 तक ये पोएट लॉरिएट बने रहे। फिर 23 अप्रैल 1850 को इनकी डेथ हो गई। इनकी डेथ के बाद में कुछ महीनों बाद में इनकी वाइफ मैरी ने इनकी ऑटोबायोग्राफी प्रेल्यूड को पब्लिश करवाया, प्रेल्यूड नाम देकर। उस टाइम पर लोगों ने इसमें इंटरेस्ट नहीं दिखाया, लेकिन आज इस वर्क को इनका मास्टरपीस माना जाता है।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई होगी दोस्तों। ऐसे ही और भी वीडियोस बनाएंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।